ने ने अहसने वाली बार नी, यह रियरली यह सवाल आया ही नी सवाल इस ट्राइब कर दिया था कि हमारा हम उस सवाल पे ही इस सवाल के जवाब पे, समझगे ना? तो अभी मेन कंड्डिड यह है कि अगर वानी को मैंने लिया है तो कुछ सोच समझ के उसके अंदर कुछ देखा है, उसके अंदर acting का caliber है, जो मेरी script है, जो मेरा concept है, उसमें वानी justified करेगी मेरे character को, बाकी बानी को तो देख रहे हैं आप कितना बोलती है, कितना उसके अंदर, उसी type की मुझे लड़की और जो heroine चाहिए थी, उस type का किरदा चाहिए था उसी साफ से मुझे मेरे करेक्टर को जस्टिफाइड करेगी तो सिर्फ वानी कर सकती है जो मैंने काफी लड़की आई मेरे पास में करने के लिए जो जस्टिफाइड वानी कर सकती वो संस्कριğu कि गए जो समया इनकी फिल्म देखी जो संस्किर्ट में उन्होंने कोई फिल्म की है उसका मुझे मैंने उक्सा ट्रेलर देखा फिल्म देखा तो मुझे अच्छा लगा अच्छा लगा और उस ही को देखके मैंने वानी से हमारे काफी रिलेशन काफी पुराने नजर आई की ग Aber the main content कीया है कि जब मैं फिल्म बनाने चला तो मुझे वानी ही फिर्स्ट नजर आई कि भाई वानी को मैरे करेक्यक्ट को जस्टिफ्ट कर सकती इसलिह मैंने वानी को कास्ट पी इनके कारियर से एक्टिंग करने के लिए है उसके अंदर एक करेक्टर जो होता है जो एक अपने अपने हीरो को यानि के जो हीरो होता फिल्म में उसको कैसे करके करना है वो एक हीरो इनका करेक्टर है मेरे फिल्म में तो उस हीरो को कैसे करके लेके जाती है एक किक बॉक्सर है किक बॉक्सर को अब पूर्चर को कैसे करके मैंनिज करके अपने साथ में लेके चलेगीवो एक कौलिटी है मेरी हरोइन की तो मुझे वानी में नजर आई हम ने उस इसाफ से वानी को सब्सक्राइब हम एक अच्छा काम करना चाहरे हैं और अभी हम ओपन करना चाहते हैं अगर हम अभी से ओपन कर देंगे तो आगे तो हमारी फिर हम इंट्रूव्यू आप अगल नेक्स टाइम हम से इंट्रूव के लेंगे फिर कितम हो जाएगी कान